नमस्कार, पाकिस्तान के खिलाफ में लिहार के बाद भारत की प्लेइंग 11 को लेकर लगातार चर्चे हो रही है और अब न्यूजिलेंड के खिलाफ होने वाले मुकाबले के लिए टीम में परिवर्तन होनी की संभावनाएं पूरी तरीके से सच होती हुई दिखाई दे रही है दरसल T20 विश्कप 2020 में भारत को खिताब का प्रबल दाविदार माना जा रहा था हर किसी को यही उम्मीद थी कि विराट कोली की टोली पाकिस्तान को धूल चटा कर अपने अभ्यान का आगाज धमाकिदार अंदाज में करी थी हालाकि टीम इंडिया ने फैंस की अर्मानों पर पानी फेर दिया लेकिन अब 31 अक्टूबर को टीम इंडिया को न्यूजिलेंड के खिलाफ मैदान पर उतरना है इसलिए कीवी टीम को मात देने के लिए नई स्ट्राटजी तैयार की जा रही है यही वज़ा है कि इस एहम मुकाबले में कप्तान विराट कोली प्लेइंग 11 में बदलाफ करने की मूड में दिख रही है और प्रैक्टिस सेशन की तस्वीरों को देखकर इसके संकेत भी मिल रही है बाना जा रहा है कि न्यूजिलेंड के खिलाफ भारतिय टीम में दो बड़े बदलाफ देखने को मिल सकते हैं दरसल पाकिस्तान के खिलाफ भूबनेश्वर कुमार ले में नहीं दिखे थे इसलिए उनकी जगे पर शारदुल को मौका मिल सकता है प्रैक्टिस सेशन में शारदुल्ठा को जमकर महनत करते हुए दिखाई दिए इसके अलाबा हार्दिक पांड्या भी प्रैक्टिस सेशन में गेनवाज़ी करते हुए दिखाई दिए हैं जो कि भारत के लिए एक राहत की खबर है लेकिन उनका हालिया प्रदर्शन बेहद खराब रहा है इसलिए उन्हें भी न्यूजिलेंड के खिलाफ टीम से बाहर किया जा सकता है और उनकी जगे पर इशान किशन को मौका दिया जा सकता है फिलाल अब देखना होगा विराट कोली और महिंदर सिंग धोनी क्या प्लान करते हैं और न्यूजिलेंड के खिलाफ किसे अंतिम 11 में मौका देते हैं बहराल आप बताएं भारत के अंतिम 11 में कोई चेंज होना चाहिए या नहीं